एक व्यापक सामाजिक बुराई। भ्रष्टाचार किसी भी देश की बुनियादी नींव को खतरे में डालता है। यह नागरिकों की भलाई में बाधा डालता है, संस्थागत विश्वास को कमजोर करता है और आर्थिक विकास को रोकता है। भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई एक नैतिक और नैतिक अनिवार्यता है, जिसके लिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध होना आवश्यक है। यह केवल कानूनी या राजनीतिक नहीं है। यह निबंध भ्रष्टाचार के नकारात्मक प्रभाव की जांच करता है, इसे अस्वीकार करने के महत्व पर जोर देता है और देश के इस पाप के उन्मूलन के लिए खुद को समर्पित करने की आवश्यकता पर जोर देता है। भ्रष्टाचार का खतरा। दुनिया भर में समाज अपने सभी रूपों में भ्रष्टाचार से पीड़ित है। इसमें अनैतिक व्यवहारों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है, जैसे कि भाई भतीजावाद, पक्षपात, भाई भतीजावाद और अधिकार का दुरुपयोग। और यह केवल सार्वजनिक धन की चोरी या रिश्वत तक ही सीमित नहीं है। भ्रष्टाचार समाज के हर पहलू में व्याप्त है, जिसमें व्यापार जगत, सरकारी एजेंसियां, शैक्षिक और स्वास्थ्य सेवा प्रणालियां शामिल हैं। इसके दूरगामी और हानिकारक प्रभाव हैं। आर्थिक निहितार्थ। अर्थव्यवस्था पर भ्रष्टाचार के प्रभाव सबसे स्पष्ट है। जब संसाधनों को उनके इच्छित उपयोग से पुनर्निर्देशित किया जाता है तो आर्थिक प्रगति बाधित होती है। भ्रष्ट राजनेता अक्सर सार्वजनिक बुनियादी ढांचे, स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा और गरीबी कम करने के उद्देश्य से की गई पहलों के लिए धन की हेराफेरी करते हैं। परिणाम स्वरूप सामान्य आबादी को निम्न स्तर की सेवाएं प्राप्त होती है, गरीबी दर बढ़ती है और बड़े पैमाने पर विकास की संभावनाएं कम हो जाती है। भ्रष्टाचार के कारण पैदा होने वाले अस्थिर आर्थिक माहौल के कारण स्थानीय और विदेशी निवेश दोनों हतोत्साहित होते हैं, जो संभावित निवेशकों को निराश करता है। विश्वास का क्षरण। भ्रष्टाचार के कारण नागरिकों का अपने संस्थाओं में विश्वास कम हो गया। लोग सिस्टम पर से विश्वास खो देते हैं जब उन्हें लगता है कि उनकी सरकार के सदस्य या अन्य लोक सेवक बेईमान है। अशांति, प्रदर्शन और यहाँ तक कि लोगों और सरकार के बीच सामाजिक समझौते का विघटन भी विश्वास की कमी के परिणाम स्वरूप हो सकता है। लोग नागरिक जीवन में भाग लेना बंद कर सकते हैं यदि उन्हें लगता है कि सत्ता के पदों पर बैठे लोग ज़्यादातर अपने हितों का ध्यान केंद्रित करते हैं, जो देश के लोकतंत्र को और कमजोर कर देगा। सामाजिक अन्याय। सामाजिक अन्याय अक्सर भ्रष्टाचार के कारण होता है। धनी और शक्तिशाली लोग आसानी से अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप प्रणाली में हेरफेर कर सकते हैं, जिससे कमजोर और वंचित लोग इसकी कीमत वहन करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। उदाहरण के लिए, शिक्षा के क्षेत्र में प्रसिद्ध संस्थानों में प्रवेश पाने के लिए रिश्वत का इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे योग्य छात्र अपनी वैध संभावनाओं से वंचित रह जाते हैं, क्योंकि जो लोग रिश्वत दे सकते हैं उन्हें बेहतर इलाज मिलता है, जबकि गरीबों को परेशानी झेलने के लिए छोड़ दिया जाता है। स्वास्थ्य सेवा में भ्रष्टाचार का मतलब सचमुच जीवन और मृत्यु के बीच अंतर हो सकता है। भ्रष्टाचार सामाजिक गतिशीलता को बाधित करता है और असमानता को कायम रखता है। राष्ट्रीय सुरक्षा खतरा। भ्रष्टाचार राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा है और न केवल एक आंतरिक समस्या। यदि सुरक्षा और रक्षा के लिए धन विभागों से हटा दिया जाए तो कोई विदेश बाहरी खतरों के प्रति अधिक खुला हो सकता है। भ्रष्ट अधिकारी गोपनीय डेटा का दुरुपयोग कर सकते हैं, अवैध हथियारों की बिक्री कर सकते हैं, देश की सुरक्षा को खतरे में डालने वाले अन्य कार्य कर सकते हैं। यह कानून के शासन की रक्षा करने और अपने निवासियों की सुरक्षा करने की राज्य की क्षमता को खराब करता है। भ्रष्टाचार को ना क्यों कहें? भ्रष्टाचार को बर्दाश्त करने से इनकार करना न केवल सही काम है, बल्कि नैतिक रूप से भी सही है। यह देश के भविष्य के प्रति प्रतिबद्धता भी है। व्यक्तियों को निम्नलिखित मजबूत कारणों से भ्रष्टाचार का सक्रिय रूप से विरोध करना चाहिए और लड़ना चाहिए। नैतिकता का संरक्षण। किसी भी देश के नैतिक और नैतिक मानक वहाँ के लोगों के व्यवहार में प्रदर्शित होते हैं। जब लोग भ्रष्ट गतिविधियों में शामिल होने से इनकार करते हैं तो ईमानदारी, सत्यनिष्ठा और न्याय बरकरार रहता है। इससे व्यक्ति की सहायता के साथ साथ देश का नैतिक आधार भी मजबूत होता है। सतत विकास। भ्रष्टाचार के कारण सतत विकास बाधित होता है क्योंकि यह बुनियादी ढांचे, स्वास्थ्य देखभाल और शिक्षा जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों से धन छीन लेता है। नागरिक भ्रष्टाचार का विरोध करके देश की दीर्घकालिक प्रगति और समृद्धि में योगदान देते हैं। लोकतंत्र को मजबूत करना, यह सुनिश्चित करना कि निर्वाचित अधिकारी अपने कार्यों के लिए पारदर्शी और जवाबदेह हो, लोकतंत्र को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। नागरिक लोकतंत्र को मजबूत करने और यह सुनिश्चित करने में कि सक्रिय रूप से योगदान देते हैं कि सरकार भ्रष्टाचार से मुकाबला करके लोगों के हितों की सेवा करे। विश्वास को बढ़ावा देना, किसी भी सभ्यता की नींव विश्वास है। भ्रष्टाचार को अस्वीकार करने से संस्थाओं में जनता का विश्वास बहाल करने में मदद मिलती है, जिससे नागरिक जीवन में भाग लेने के लिए जनता की इच्छा बढ़ती है। आर्थिक समृद्धि, भ्रष्टाचार से मुक्त माहौल निवेश आकर्षित करता है, कंपनी के विस्तार को बढ़ावा देता है और अंततः वित्तीय सफलता देता है। नागरिकों के बीच भ्रष्टाचार को अस्वीकार करने से देश की अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलता है। राष्ट्र के प्रति प्रतिबद्ध, भ्रष्टाचार को केवल नहीं कहना है पर्याप्त है। लोगों को अपने देश का कल्याण सुनिश्चित करने के लिए भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई में सक्रिय रूप से भाग लेना चाहिए। कुछ तरीके जिनके द्वारा नागरिक इस प्रतिज्ञा को पूरा कर सकते हैं। शिक्षित करें और जागरूकता बढ़ाएँ। भ्रष्टाचार के खिलाफ एक प्रभावी हथियार ज्ञान है। लोगों को विभिन्न प्रकार के भ्रष्टाचार और उनके प्रभावों के बारे में स्वयं को शिक्षित करना चाहिए। वे भ्रष्टाचार के नकारात्मक परिणामों के बारे में दूसरों को शिक्षित करने के लिए जागरूकता बढ़ाने वाली गतियों में भी भाग ले सकते हैं। भ्रष्टाचार विरोधी पहल का समर्थन करें। भ्रष्टाचार से निपटने के लिए कई देशों ने भ्रष्टाचार विरोधी संगठन और प्रक्रियाएं स्थापित की है। धोखाधड़ी वाली गतिविधि की रिपोर्ट करके और जांच में मदद करके नागरिक इन परियोजना में सक्रिय रूप से समर्थन और भाग ले सकते हैं। पारदर्शिता को बढ़ावा दे। भ्रष्टाचार से निपटने के लिए एक आवश्यक उपकरण पारदर्शिता है। जनता के पास सरकारी खर्च, खरीद प्रक्रियाओं और संचालन में खुलेपन को बढ़ाने पर जोर देने की क्षमता है। सूचना पहुंच लोगों को सार्वजनिक नेताओं को जिम्मेदार ठहराने का अधिकार देती है। मॉडल अखंडता, भ्रष्टाचार से लड़ने का सबसे प्रभावी तरीका एक अच्छा उदाहरण स्थापित करना है। लोग अपनी व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों क्षेत्रों में ईमानदारी प्रदर्शित कर सकते हैं, जिससे यह साबित होता है कि अनैतिक व्यवहार में शामिल हुए बिना भी सफलता प्राप्त की जा सकती है। बुद्धिमानी से वोट करें। लोकतंत्र में नेता चुनने का अधिकार जनता को है। मतदान एक ऐसा अधिकार है जिसका नागरिक को सावधानी पूर्वक उपयोग करना चाहिए। ऐसे नेताओं को चुनना चाहिए जो जवाबदेही और खुलेपन के प्रति अपनी प्रतिबद्धता साझा करते हो।
व्हिसलब्लोअर्स का समर्थन करें। भ्रष्टाचार को उजागर करने में मुखबिरों की भूमिका महत्वपूर्ण है। जो लोग भ्रष्टाचार को उजागर करने के लिए आगे आते हैं, उन्हें जनता द्वारा समर्थन और सुरक्षा दी जानी चाहिए, क्योंकि वे अक्सर अपने व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन को खतरे में डालते हैं। कानूनी सुधारों की वकालत। जनता के पास कानून में बदलाव की वकालत करने की क्षमता है, जो भ्रष्टाचार विरोधी कानूनों को मजबूत बनाएगी और भ्रष्ट व्यवहार के परिणामों को कठोर बनाएगी। निष्कर्ष, भ्रष्टाचार एक विनाशकारी शक्ति है जो देश की आंतरिक शक्ति को नष्ट कर देती है। भ्रष्टाचार को अस्वीकार करना किसी देश के कल्याण के प्रति एक निष्क्रिय प्रतिबद्धता के बजाय एक सक्रिय प्रतिबद्धता है। भ्रष्टाचार के व्यापक नकारात्मक प्रभावों में राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, सामाजिक निष्पक्षता, संस्थाओं की विश्वसनीयता और राष्ट्रीय सुरक्षा को नुकसान शामिल है। देश के प्रति समर्पित होने का अर्थ अर्थव्यवस्था में नैतिकता, लोकतंत्र, सतत विकास, विश्वास और समृद्धि को आगे बढ़ाते हुए भ्रष्टाचार का आक्रामक विरोध और मुकाबला करना। यह एक टीम प्रयास है जिसके लिए प्रत्येक नागरिक को प्रतिबद्ध होने की आवश्यकता है। भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलकर व्यक्ति अपने देश को बेहतर बना सकते हैं और सभी के लिए बेहतर भविष्य बनाने में मदद कर सकते हैं।